नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का fast study planner YouTube channel पर। साथियों, पीसीएस 2021 में बढ़ गए 138 पद। देखिए, जब मूल विज्ञापन जारी हुआ था तो उसमें 400 पद थे, लेकिन अब 138 पद बढ़ गए हैं तो टोटल पदों की संख्या 538 हो चुकी है। विज्ञापन में एसडीएम का कोई पद नहीं था, लेकिन अब बावन पदों का एसडीएम का अधियाचन मिला है। कुल पद 538 हो गए। देखिए, पूरी खबर पढ़ लेते हैं। ये आज के अमर उजाला, दैनिक जागरण, हिंदुस्तान सभी न्यूज़पेपर में ये खबर आई हुई है। पीसीएस 2021 में 138 पद बढ़ गए हैं और अब पदों की संख्या बढ़कर 538 हो गई है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीपीएससी को डिप्टी कलेक्टर के बावन नए पदों का अधियाचन भी मिल गया है। पीसीएस 2021 और सहायक वन संरक्षक एसीएफ आरएफओ 2021 की प्रारंभिक परीक्षा 13 जून को प्रस्तावित है, जिसके लिए छः लाख इक्यानवे हज़ार एक सौ तिहत्तर अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। देखिए, लगभग सात लाख आवेदन इसमें हुए हैं पीसीएस 2021 में। यूपीपीएससी ने पीसीएस 2021 और एसीएफ आरएफओ 2021 का विज्ञापन 5 फरवरी को जारी किया था और उसी दिन से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू की गई थी। ऑनलाइन आवेदन सबमिट करने की अंतिम तिथि 5 मार्च थी। आयोग की ओर से जारी किए गए विज्ञापन में पीसीएस के 400, एसीएफ और आरएफओ के 15 पद शामिल थे। विज्ञापन में डिप्टी कलेक्टर का कोई पद नहीं था। इसके बावजूद आयोग को रिकॉर्ड छः लाख इक्यानवे हज़ार एक सौ तिहत्तर आवेदन मिले। आयोग को अब एक सौ अड़तीस नए पदों का अधियाचन मिल गया है, जिनमें डिप्टी कलेक्टर के बावन पद भी शामिल हैं। पीसीएस 2021 में अब 25 प्रकार के 538 पद हो गए हैं। 538 पद हो गए हैं। एसीएफ और आरएफओ का के लिए कोई नया अधियाचन नहीं आया है। सो पूर्व की भांति एसीएफ और का एक और आरएफओ के 16 पद हैं। आयोग के मीडिया प्रभारी पुष्कर श्रीवास्तव का कहना है कि पदों की संख्या और भी बढ़ सकती है। प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम आने तक अगर अन्य पदों का अधियाचन आता है तो उन्हें भी पीसीएस 2021 में शामिल कर लिया जाएगा। अब एक पद पर बारह सौ पिचासी दावेदार। पीसीएस 2021 में एक पद के लिए बारह सौ पिचासी दावेदार हैं प्रारंभिक परीक्षा में, क्योंकि आपको पता होगा कि तेरह गुना अभ्यर्थी इसमें क्वालिफाई किए जाते हैं। तो देखिए, इन पदों पर होनी है भर्ती। अब ये महत्वपूर्ण है, इसे देख लीजिए। जिन पदों पर भर्ती के लिए अधियाचन मिले हैं उनमें डिप्टी कलेक्टर यानी जो पीसीएस का सर्वोच्च पद है, एसडीएम के बावन पद हैं, डिप्टी एसपी के सोलह, प्रधानाचार्य जीआईसी के दो सौ बानवे पद, आबकारी निरीक्षक के चवालीस पद, एक्साइज इंस्पेक्टर के, बीडीओ के उनतालीस पद हैं, एआरटीओ के तीन पद और डीपीआरओ के चार, इसके अलावा सहायक नगर आयुक्त के दस पद हैं, अधीक्षक कारागार के नौ, उपनिबंधक के पाँच पद हैं, सहायक नियंत्रक विधिक माप विज्ञान ग्रेड वन का एक पद, जिला प्रोबेशन अधिकारी का एक पद, गन्ना निरीक्षक एवं सहायक चीनी आयुक्त का एक पद, सहायक भंडार कर अधिकारी का एक, जिला गन्ना अधिकारी के तीन पद, सहायक निदेशक उद्यान के पाँच, सहायक शोध अधिकारी के दो, विधि एवं लेखाधिकारी के आठ, प्रबंधक प्रशासन सामान्य के तेरह, जिला बचत अधिकारी के सात, सहायक अभियोजन अधिकारी परिवहन के दो पद शामिल हैं। तो कुल पदों की संख्या पाँच सौ अड़तीस है इस बार यूपीपीसीएस में। तेरह जून को आपको प्री परीक्षा देना है। देखिए, प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट आने से पहले जितने भी अधियाचन और मिलेंगे तो वो भी इसी 2021 में जुड़ जाएंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल Fast Study Planner को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।